Good evening everybody, welcome to my channel TheInvisibleTrader. Hope आज आप लोगों ने सही से पैसे कमाए होंगे, क्योंकि लाइव में भी मैंने आप लोगों को गाइड किया था। आ, एक चीज है जो मैं लास्ट में बात करूंगा जो सही नहीं जा रही है, वो कल पता चलेगा कि सही जा रही है या नहीं जा रही है। दो तीन चीजें, पहले लर्निंग की बात करते हैं एंड then कल का ट्रेड प्लान करते हैं। तो हमारी जो आज एक ASTRO timing अगर आप देखोगे, ये 9:15 टू 10:45 हम स्लो पॉजिटिव बायस थे। देखो मार्केट ने इतना बड़ा, this single candle is I think 250 plus का कैंडल है फर्स्ट 5 मिनट। उसके बाद भी 10:45 तक अगर मार्केट लो तो market is actually positive, market is actually positive. ये कैंडल को माइनस करते तो थोड़ा ऊपर होता, राइट? एक्चुअली पॉजिटिव है, स्लो बायस था हमारा, the range bound slow bias are same actually, that's what it is. And then we said that if, if you get a big dip, then you are going to buy. Till what time? Till 145. ये जो 145 है वो यहाँ तक है actually. The only thing which did not work is basically this 3-4 candles. ये जो बीच में बड़ा बड़ा क्या है ना, that actually जहाँ पे ASTRO ने काम, I mean अगर मोटा मोटा करोगे, अगर बाय किया है तो मैं बताता हूँ। एंड then हमारा जो एक व्यू था कि मैंने एक चीज क्या बोली थी, मॉर्निंग में वीडियो बनाया था, पता नहीं कितने लोगों ने देखा, मैंने बोला था 2 PM के बाद नो बाइंग एट ऑल। जैसे कल भी मैंने बोला था 145 के बाद no buying at all, right. ये हमने बाइंग इसलिए ली थी क्योंकि ये बहुत ज्यादा गिरा था और हमारी यहाँ पे एक लेवल थी। आज के वीडियो में अगर आपने ध्यान दिया होगा, मैंने बोला था 2 बजे के बाद no buying at all, right. तो जिन्होंने उनको रेस्पेक्ट किया, हाउएवर, हाउएवर ये इतना नीचे था, मेरी एक्सपेक्टेशन ये नहीं थी कि इतनी बड़ा फॉल हो जाएगा। The good thing हमने पी लिया, the good thing that happened is कि ये मैंने जो अब आज ग्रुप में एक बार ड्रॉ भी किया, ये रेक्टेंगल अगर आपको देख, आपने देखा होगा, this was our buy zone, right, correct, today this was. और यहाँ से मार्केट ने 7 टाइम्स बाय दिया, 7 टाइम्स। इफ यू रिमेम्बर, ये लेवल थोड़ा नीचे था, यहाँ पे था एग्जैक्टली बाय जोन से, यहाँ पे मार्केट ने 7 बार बाइंग दिया है। और जब मार्केट हमारा लास्ट में जो 3 टू 3:30 हमारा गुड सेल था, मार्केट ने जब ये वाला ब्रेक किया, ये बाई जोन, ये तो वीडियो में डिस्कस नहीं कर सकते क्योंकि इतना चीजें तो डिस्कस कर ही नहीं सकते combinations ideally. But after the market जो मैं बता रहा हूँ, कुछ चीजें आफ्टर द मार्केट बता रहा हूँ जो लर्निंग के लिए आप रख सकते हो। ये 7 टाइम्स बाई जोन था, ये यहाँ पे मार्केट ने इसको बहुत कन्विंसिंगली ब्रेक किया। मैंने यहाँ पे एक्चुअली पी लिया और पी में ज्यादा पैसा बना एक्चुअली, मैंने यहाँ तक लिया था, अगर आपको याद होगा मैंने चार्ट दिखाया भी था, 3 कैंडल मैंने लिया था क्योंकि ये वीकली do die level थी, तो मुझे नहीं लगता था कि मार्केट और ज्यादा गिरेगा। हाउएवर ये गिरा, और आपको याद होगा तो bank nifty की आज की लोअर कैपिंग लेवल यहीं पे थी, एग्जैक्टली यहीं पे थी, ठीक है। हाउएवर मेरा व्यू था कि मार्केट शायद ये वाला लेवल ना तोड़े, बट मार्केट फिर भी एक हंड्रेड, हंड्रेड फिफ्टी पॉइंट्स नीचे आया।
Bank Nifty was still good, हमारे सारे ट्रेड bank nifty में सही है। आ, मेरी जो पर्सनली बाइंग्स थी बेसिकली, राइट, यहाँ पे एक बाइंग थी स्कैल्पिंग, यहाँ पे एक बाइंग थी स्कैल्पिंग, ये वाली एक बाइंग थी मेरी, और ये वाली बाइंग तो आपको याद ही है क्योंकि मैंने 11 बजे बाइंग दिया था, आपको याद हो इलेवन ओ क्लॉक की बाइंग थी। उसके बाद जब ये ग्रीन कैंडल बना था, एग्जैक्टली मैंने यहीं पे बोला कि आपको bank nifty में पोजीशन कट करना है लॉन्ग का। What was the reason if you understand from a learning point of view, यहाँ पे कुछ लेवल्स तो मेरे थे ही थे, बट द रीजन वाज, मैंने जो क्लियरली बोला था ग्रुप में, कल बोला था, आज वीडियो में भी बोला था शायद, कि मार्केट अगर गैप डाउन हो जाता है, ये देखो फ्लैट ओपन हुआ बट इतना बड़ा 5 मिनट का कैंडल बनाया, मतलब गैप डाउन ही है ऑलमोस्ट, मोटा मोटा देखोगे, मतलब नीचे साइड अगर मार्केट ओपन करता है मार्केट वोलाटाइल हो जाएगा। कितने बजे तक वोलाटाइल था मार्केट अगर आप देखो, देखो मार्केट जहाँ ओपन हुआ है ना, ओपन तो यहाँ पे हुआ बट 5 मिनट का कैंडल लिया, 3 बजे तक bank nifty वहीं पे ही था सेम लेवल पे, ओके। और यही मैंने बोला था कि आज प्रेडिक्टेड अगर मार्केट नीचे साइड खुलता है ये वोलाटाइल हो जाएगा। और यहाँ पे एक लेवल मैंने दी थी अगर आपको याद होगा 39,200, इसके ऊपर मार्केट जा नहीं सकता, वेरी वेरी डिफिकल्ट है ना, वेरी वेरी डिफिकल्ट। और इसीलिए मैंने यहाँ पे पोजीशन कट करा। हमारी ट्रेड सी में थी, आई थिंक 3 बार मैंने सी लिया, 3 बार सी लिया मैंने और एक पी मैंने यहाँ पे लिया, ठीक है। तो ये अपनी trading थी, हमने अच्छा पैसा कमाया है, कोई प्रॉब्लम नहीं, even in this confusing market today. बाकी लोगों ने क्या किया मुझे पता नहीं। Nifty है प्रोबेबली थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट हुआ होगा Nifty, that's what I think, क्योंकि Nifty में भी अगर हम देखेंगे from a learning point of view, एक बाइंग जो आपकी कॉन्फिडेंट बनती थी वो यहाँ से यहाँ तक की बनती थी, राइट, क्योंकि ये हमारी लोअर कैपिंग लेवल थी, एग्जैक्टली यहीं पे टच करके मार्केट ऊपर गया। और this is not a small buying, this is almost 100 point की बाइंग, ओके। ये do die level तक लेना था। जब यहाँ पे था लोगों ने पूछा कि मार्केट डे हाई तक आएगा क्या, मैंने बहुत क्लियरली बोला डे हाई आना बहुत मुश्किल है, इम्पॉसिबल तो कुछ भी नहीं है, बहुत मुश्किल है। और उसके बाद मार्केट गिरा है, Nifty में बड़ा फॉल हो गया। Nifty में इससे ज्यादा फॉल नहीं होना चाहिए था एक्चुअली। ये लोअर साइड की जो कैपिंग लेवल थी ना, चलो 30 पॉइंट नीचे चला गया, चला गया, ये हंड्रेड, हंड्रेड फिफ्टी पॉइंट नीचे चला गया, which is very very rare. मुझे ये फॉल समझ में नहीं आया सीरियसली, ठीक है, for whatever reason this fall has happened. दो हमारा ASTRO timing में बड़ा सेल था, बट मार्केट को ये सेल नहीं करके थोड़ा यहाँ ऊपर से डे हाई के आसपास जाके या फिर थोड़ा और ऊपर जाके फिर यहाँ से सेल करना था और यहाँ तक ही आना था, इसके नीचे नहीं जाना था। It's not like the sale was not expected. The sale was expected, but the level from which the fall has happened because of these 5 red candles, that is what not <coughs> जो मुझे समझ में नहीं आया। हालाँकि bank nifty में हमने लिया, bank nifty ने ये वाला फॉल लिया मैंने, बट ये प्योर प्राइस एक्शन वाला था। ASTRO timing साथ में भी था, बट प्राइस एक्शन मिल गया तो हमने ले लिया, ठीक है ना। पर bank nifty में ये फॉल समझ में आता है, Nifty में ये समझ में नहीं आया, क्योंकि bank nifty में कम फॉल हुआ और Nifty में ज्यादा फॉल हुआ, अगर आप देखोगे, which is a little bit strange हो जाता है कभी कभी। और मैंने एक चैनल बीच में बनाया था, मैंने बोला था अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो ये चैनल को ब्रेकआउट करना बहुत जरूरी है। और bank nifty में मैंने एक टारगेट दिए थे आज ही 39,700। कंडीशन ये था कि ये डे लो बचे, ये डे लो बचा नहीं है एक्चुअली। ओके, 39,500 की जो पी सेलर थे, मैंने उनको क्या बोला था कि मार्केट कभी भी ये लेवल के आसपास आएगा तो आपको स्टॉप लॉस लगाना है, ठीक है। यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस नहीं कटा होगा, यहाँ पे आपको ऑलरेडी 250 पॉइंट मिले होंगे क्योंकि ये 500 दोबारा गया था 750 से, ठीक है। यहाँ से 250 पॉइंट दोबारा मिले होंगे। अगर आपने यहाँ पे कट किया तो बढ़िया बात है, अगर नहीं कट किया तो भी घबराने की जरूरत नहीं। अगर आपने स्टॉप लॉस लगाया होता तो कल ये जो हमने एक्स्ट्रा पैसा कमाया था वो एक्स्ट्रा पैसा आप आज मार्केट को देते थे, दैट्स इट। और स्टॉप लॉस नहीं लगाया तो आपकी प्रॉब्लम है, क्योंकि वीडियो में बहुत क्लियरली मैंने बोला था मार्केट इस लेवल के आसपास पहली बार जब टच करेगा आपको स्टॉप लॉस लगा देना है, ठीक है। फिर भी हमारे पोजीशंस में हमें प्रॉफिट मिला है ऑलमोस्ट 600, मुझे तो ज्यादा मिला है 700 पॉइंट्स के आसपास, ठीक है। बाकी लोगों का पता नहीं, अगर किसी ने वो एक्चुअली स्ट्राइक प्राइस किया है, मैंने किया है, मुझे मैं बोल रहा हूँ, बट मुझे पता नहीं बाकी लोगों ने किया हुआ है या नहीं किया है, राइट। बट हाउएवर जो deep deep in the money तो थे, आपने कौन सा किया मुझे पता नहीं, बट लेवल के हिसाब से आपको स्टॉप लॉस लगाना चाहिए था। One of the reason why I put, I asked you to put the stop loss is basically this opening. Okay, market अगर आज ऊपर जाना था तो मार्केट को हल्का गैप अप करना चाहिए था, थोड़ा सा बड़ा गैप अप करना चाहिए था। This gap down was dangerous. ये मैंने ग्रुप में कल भी बोला था कि अगर मार्केट गैप डाउन हुआ तो डेंजरस है। इसमें हमारी एक प्रॉब्लम क्या हुई है जो गलत गई कि हमारा वीकली व्यू था कि मार्केट यहाँ से मिनिमम 1500 पॉइंट ऊपर जाएगा, राइट, और यहाँ से 1000 पॉइंट के आसपास। ये वाला जो हमने एक लेवल था 40,000 के आसपास एक लेवल बनाया था कि मार्केट वहाँ तक शायद पहुँच जाएगा अगर ये इस लेवल से ओपन होके ओपन जाता है। इसने ओपन किया कितना पॉइंट का गैप डाउन, अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट 500 पॉइंट का गैप डाउन। <clears throat> और हमारा जो व्यू था कि मिनिमम बैंक, उसके हिसाब से अगर आप देखोगे bank nifty को मिनिमम 39,500 600 के आसपास आना चाहिए था, और इसीलिए मैंने 39,500 शॉर्ट किया था। That was the main funda, okay, as per the weekly analysis. सब कुछ सही था, आज का ये वाला प्रॉब्लमेटिक है, Now since this problem has been already been created, इसके बेसिस पे हमारा ट्रेड कल होगा, क्या होगा वो देखते हैं, ठीक है। Astro has been working wonderfully for last two days, okay, जबरदस्त ASTRO है, ठीक है। मंडे भी काम किया था, आज भी काम किया है, और मोमेंटम देखो, मोमेंटम का गारंटी तो कोई नहीं दे सकता, वो मैं पहले बोलता हूँ कि वो timing के अंदर मार्केट 300 पॉइंट मूव करेगा, 800 पॉइंट मूव करेगा, you don't, you don't know, ठीक है। डायरेक्शन मिल जाएगा आपको, ठीक है। इसलिए मैंने आपको बोला था दो बजे के बाद बाई में रहने का ही नहीं है। जिसने सेल लिया लिया हो तो बढ़िया बात है, पैसे छाप दिया होगा, बट बाई में रहने का नहीं है। <clears throat> कल हम्म ठीक है, सिस्टम में कुछ हुआ है, I don't know, देखते हैं, अगर पूरा रिकॉर्डिंग हो गया तो बढ़िया बात है, मैं चेक कर लूंगा, अदरवाइज फिर वीडियो बहुत लेट अपलोड होगा। <clears throat> ठीक है, तो कल की इतना ज्ञान तो हमने बांट दिया। कल की जो बात है, कल मार्केट में 9:15 टू 11 बाय है, ये एक थोड़ा सा फिर भी कॉन्फिडेंट बाय है मेरे लिए। 11 टू 145 बाय है, ऑल्सो बाय मैं लिख रहा हूं, बट मैं इसकी गारंटी नहीं दे रहा क्योंकि कैलकुलेशन में बहुत सारे कंफ्यूजन है, ठीक है। Either it will give a very good buying, मतलब शॉर्ट कवरिंग हो जाएगी मार्केट में इस तरह की, और ये रेंज बाउंड हो जाएगा, ठीक है। तो उसके हिसाब से ट्रेड करना, ये timing पे मेरे को गाली मत देना। And, uh, 2 to 3:30 again sale, एक घंटे का आसपास अपना सेल है। दिस टाइम <clears throat> अगेन जो सेल आपकी दिख रही है वो सेल लास्ट मोमेंट पे ही दिख रही है, rather than exactly from 2, but I would still recommend कि 2 बजे के बाद आपके पास कोई बाइंग की ट्रेड नहीं होनी चाहिए if you are an option buyer. Option buyer को हमेशा intraday में ही दिन खत्म कर देने चाहिए आपको, ठीक है। कल का ट्रेड कैसे होगा डिपेंडिंग अपॉन ओपनिंग, जैसे मैंने आज बोला था ओपनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ओपनिंग अगर खराब हो गया फिर वही आपका पूरा डे डिसाइड करता है कि मार्केट ट्रेड कैसे करेगा, ओके। इसमें ओपनिंग देखो क्या है, अभी ग्लोबल मार्केट बहुत नीचे खुला था, रिकवर काफी कुछ कर लिया है, बट फिर भी देखते हैं। That was my view anyway कि मॉर्निंग वाला सेशन जो है हमारा बाय का होना चाहिए, और शॉर्ट कवरिंग अगर होनी होगी, ओके, ये इंटरनेट का issue है, my, my office wifi is somehow giving problem, apology for that, but मैं देखता हूँ, पता नहीं वीडियो में कितना रिकॉर्ड हुआ होगा, बट हाउएवर कल की अगर हम प्लान करते हैं तो कल की प्लान हमारी जो बनती है वो बनती है मार्केट अगर देखो अभी ग्लोबल मार्केट रिकवर कर लिया है जैसे मैं बोल रहा हूँ, तो कल डिपेंड करता है कि मार्केट ओपन कहाँ होता है। एक चीज ये है कि मार्केट अगर फ्लैट ओपन होगा, जो मोटा मोटा लग रहा है कि फ्लैट ओपन हो, हल्का पॉजिटिव हो, सॉरी हल्का नेगेटिव हो, ओके, और मार्केट अगर हल्का नेगेटिव ओपन हो के ये स्विंग हाई स्विंग लो है और डे लो भी है ये, राइट, अगर ये काटता है तो हम बाइंग में रहेंगे। हम बाइंग में कहाँ तक रहेंगे? 38,900 तक। और मैंने यही चीज आज ग्रुप में बोली है कि मार्केट कहीं पे भी ओपन हो, कितना नीचे ओपन हो, एक बार शायद मार्केट 38,900 को टच करने की, इसके ऊपर का गारंटी नहीं है, जाने को तो कुछ भी जा सकता है, शॉर्ट कवरिंग अगर हो गया यहाँ तक यहाँ तक चला जाएगा, बट अगर नीचे से ऊपर जा रहा मार्केट 38,900 तक मार्केट हम एक बार देखने की कोशिश करेंगे <clears throat> और जहाँ पे मिल जाएगा वहीं पे आपको बुकिंग करनी है अगर आप intraday प्लेयर, क्योंकि उसके बाद शायद मार्केट गिरे इस तरह से, हम्म, बड़ा ना गिरे बट गिरे। अगर मार्केट आइडियली आपका गैप अप ओपन होता है, ठीक है, गैप अप ओपन होता है तो डबल बॉटम से भी बाय कर सकते हो या फिर ओपनिंग रेंज ब्रेकआउट पे भी बाय कर सकते हो। उस केस में 38,900, और अगर मार्केट में 11 नहीं बजे तो आप ये स्विंग हाई को भी ले सकते हो 39,050। उसके बाद क्या गारंटी नहीं है, शॉर्ट कवरिंग हुआ तो आ जाएगा, देखेंगे, ठीक है, बट यहाँ तक आप ले सकते हो इस केस में, प्रोवाइडेड दैट ये जो लेवल है 38,900 का जो हमारा एक अचीवेबल टारगेट लेवल है, मार्केट को कट कर दे 11 बजे से पहले, तब जाके, और उसके बाद फिर यहीं से कहीं पे भी मार्केट गिरेगा, ठीक है। प्रॉब्लम ये क्या है, मार्केट के अभी जो स्ट्रक्चर बना है, जो हम लोग देख रहे थे कि 39,700 के आसपास शायद मार्केट जाए, वो बहुत डिफिकल्ट होगा क्योंकि ये स्ट्रक्चर इसने तोड़ दिया। अभी मैंने यही बोला था आज का डे का लो बचना चाहिए। ये जो इतना इतना बड़ी जोर से इसने तोड़ा है, ये रेजिस्टेंस इतने सारे जो यहाँ पे हैं, इनको तोड़ के 39,700 जाना मुश्किल है थर्सडे तक। मैंने बोला था थर्सडे तक मार्केट तभी जा सकता है। एक होप जिन लोगों ने positional ऑप्शन बाइंग रखा है, जनरली मैं तो रिकमेंड नहीं करता कि आपको ऑप्शन बार्स को हमेशा intraday में कट करना है, बाकी बीटीएसटी आप गैम्बल खेल सकते हो, otherwise you always cut intraday, okay. But अगर आपने रखा है और बाई चांस मार्केट ये लेवल के आसपास क्लोजिंग देता है, which looks very difficult, but 39,000 के ऊपर अगर मार्केट ने क्लोजिंग दे दी कल, फिर आप एक गैम्बल खेल सकते हो 39,700 का थर्सडे, अदरवाइज मत खेलना, ठीक है, अदरवाइज वो जीरो, हंड्रेड परसेंट जीरो हो जाएगा, कुछ भी आपने सी लिया होगा, ठीक है। So these are the two मोटा मोटा strategies we will trade. My preferable strategy would be a little bit हल्का गैप डाउन और ये डे लो काट दे, ओपनिंग रेंज काट दे, यहाँ तक आ जाए, यहाँ तक आ जाए, कहीं तक भी आ जाए, thirty nine, thirty eight thousand nine hundred तक आ जाए एटलीस्ट, यहाँ तक ये लेने की मैं कोशिश करूँगा मार्केट में। बाकी सेल देखेंगे, सेल जब होगा दो बजे के बाद अपन सेल करेंगे ऑब्वियसली, उस पर शायद बड़ा पॉइंट ना मिले बट हम सेल करेंगे। दो बजे के बाद कोई बाइंग हमारे पास नहीं होनी चाहिए आइडियली। ओके, तो that would be my personal trade for tomorrow. और लोअर कैपिंग की अगर मैं बात करूँ, लेवल बनाया नहीं बट मैंने दिया है ग्रुप में 38,350 मैक्स टू मैक्स, बट भगवान से प्रे करना कि शायद ये लेवल ना आए, बट आना होगा तो 38,350 आ जाएगा। और 38,000 बाई चांस हमारा जो थर्ड सिनेरियो हमने बाई चांस लेट से मार्केट ने ओपनिंग रेंज ब्रेकआउट किया ही नहीं और गैप डाउन होके ये ऊपर गया ही नहीं, नीचे नीचे आ गया, नीचे नीचे आ गया, यहाँ पे फिर बाइंग मत करना, वेट फॉर 38,350, यहाँ से फिर बाय कर सकते हो। उस केस में अपना do die level तक लेके आ सकते हो, 500 पॉइंट की बाइंग। मुझे जो लगता है कि एक 350 टू 400 पॉइंट की एक साइड की बाइंग तो आपको कभी ना कभी मिलेगी, once at least tomorrow in the entire day कभी ना कभी मिलेगी। तो किस लेवल पे मिलती है, किस timing पे मिलती है, वो देखने की जरूरत है, उसी को ही हम प्रेडिक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। Nifty में, Nifty में भी जैसे ये स्ट्रक्चर इतना खतरनाक बनाया क्योंकि चैनल ब्रेकडाउन कर दिया, इसको हटा देते, कोई काम नहीं है अभी। ये चैनल के अंदर घुस के, ये चैनल को ब्रेकआउट देके ऊपर जाना, it would be very very difficult for Nifty at least Thursday तक, क्योंकि हमारी जो एक व्यू थी मार्केट में कि इस लेवल से 17,050 के लेवल से हम एटलीस्ट मार्केट को 17,500 600 तक ले, ये 550 तक लेके आएँगे। पहुँचा दिया था हमने आधे रास्ता, ऑलमोस्ट 200 पॉइंट ही बचे थे, बट ये आज काम नहीं किया। और ब्रूटल ब्रूटल रेड कैंडल, और ये बेयरिश एनगल्फिंग है, जबकि bank nifty स्ट्रांग है, इनसाइड कैंडल है, Nifty बेयरिश एनगल्फिंग है, ठीक है। तो Nifty स्ट्रांग तो नहीं बोलेंगे, बट Nifty में आप बेसिकली जैसे लोअर कैपिंग उसका यहाँ पे 16,800 के आसपास है, 200 पॉइंट और नीचे है। अगर ये सिनेरियो बंद, अगर आप intraday प्लेयर हो तो 16,800 के बाय कर सकते हो टिल दिस, 200 पॉइंट इजीली मिलेगा आपको, गारंटेड। अगर 16,800 से मार्केट जा रहा है तो 200 पॉइंट आपको गारंटेड मिलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, ठीक है। बट ये सिनेरियो हम प्रीफर नहीं करेंगे। हमारी जो प्रिफरेबल सिनेरियो होगी वो होगी ये कि मार्केट हल्का गैप डाउन करे, डे लो को क्रॉस करे, फिर उस केस में तो हम पूरा यहाँ तक लेके आएँगे। सत्रह हजार एक सौ बीस है, सत्रह हजार सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड तक मोटा मोटा ले लो, मोटा मोटा ले लो। फिर शॉर्ट कवरिंग हो गया तो 200 आ जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। 300 पॉइंट की मूवमेंट बहुत बड़ी मूवमेंट होती है जब मार्केट इतना बियरिश है, बट 17,100 तक की हम, अगर ये सिनेरियो होता है, ये काटता है तो 17,100 तक की हम एक बाइंग देख सकते हैं। उसके बाद मार्केट शायद ऐसे फॉल कर जाए। ओके, ये फॉल बड़ा हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, वो मैं पहले बता रहा हूँ आपको। जबकि 2 बजे के बाद मैं रेकमेंड नहीं कर रहा बाइंग के लिए, but this fall may not be big like today, that's what I am saying. Okay, <clears throat> तो intraday प्लेयर इसको ध्यान दे के काम करेंगे। हाँ, जैसे bank nifty में मैंने बोला 39,700 कैसे आएगा, Nifty में स, ये जो लेवल है सेवन, जो मंडे की हाई थी ना 17,280 के आसपास का जो लेवल है वो शायद थर्सडे को आ जाएगा, प्रोवाइडेड दैट ये 17,150 के ऊपर क्लोज करे, स्पेशली ये लेवल 131, ये जो लेवल है 130, हाँ 17,130 के ऊपर मार्केट क्लोज करे, तब, तब अपना सी पोजीशन होल्ड करके रखना, गैम्बलिंग कर सकते हो। अदरवाइज 17,200 के ऊपर के जितने सी हैं वो सब जीरो होने वाले हैं थर्सडे को, मोटा मोटा। ओके, मोटा मोटा जीरो हो जाएँगे। ट्रेड समझ में आया? और मार्केट अगर गैप अप हो जाता है, या तो डबल बॉटम मिलेगा या ओपनिंग रेंज ब्रेकआउट, दोनों में, दोनों में बाय करना है, उस केस में 17,150, उससे ज्यादा नहीं, 17,150 तक ही हम टारगेट ले सकते हैं, फिर उसके बाद मार्केट में सेल। ठीक है, intraday प्लेयर का बता दिया। जिन लोग पोजीशन ऑप्शन बाइंग में रखे हुए हैं उनके लिए होप ट्रेड भी बता दिया। वैसे मैं होप ट्रेड जनरली देता नहीं हूँ, बट मैं कंडीशन बता रहा हूँ कि किस केस में आपकी होप जिंदा रह सकती है, अदरवाइज तो बायर को तो intraday ही काटना है। ठीक है, आई डोंट नो वीडियो में कितना कवर हुआ, थोड़े से इंटरनेट इश्यू हुए, आप देख लेना, बाकी जो है हम लाइव में देखेंगे। लाइव में मैं जो बोलता हूँ थोड़ा सा देख लिया करो, सुन लिया करो, फिर अच्छे ट्रेड शायद आपको मिल जाएँगे। ठीक है, thank you very much, good night, जय माता दी।